हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में राजस्व क्या है एवं राजस्व के क्षेत्र को देखेंगे। आज के अपने टॉपिक की ओर चलने से पहले हम कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। सुविधा की दृष्टि से अर्थशास्त्र को हम लोग पांच भागों में बांटकर अध्ययन करते हैं: उत्पादन, उपभोग, विनिमय, वितरण और राजस्व। इस प्रकार अर्थशास्त्र का पांचवा भाग राजस्व है। आज का मेरा टॉपिक यही राजस्व है। राजस्व को ही लोक वित्त, सार्वजनिक वित्त और पब्लिक फाइनेंस कहते हैं। राजस्व अर्थशास्त्र का वह अंग है जिसमें सरकार की आय और व्यय तथा आय व्यय संबंधी प्रशासन का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। अर्थात राजस्व अर्थशास्त्र की वह शाखा है जिसके अंतर्गत सरकार के आय, व्यय तथा उसका समायोजन का अध्ययन किया जाता है। इसमें सरकार किस प्रकार अपनी आय प्राप्त करती है और अपने उद्देश्य की पूर्ति तथा अपने दायित्वों को पूरा करने के लिए किस प्रकार व्यय करती है, इसका अध्ययन किया जाता है। शॉर्ट में इस तरह से भी हम लोग कह सकते हैं, सरकार अपने वित्त को मैनेज कैसे करती है, इसका अध्ययन हम राजस्व या पब्लिक फाइनेंस के अंतर्गत करते हैं। विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने राजस्व या लोक वित्त को अपने अपने ढंग से परिभाषित किया है। प्रोफेसर फिंडले सिराज के अनुसार सार्वजनिक वित्त सार्वजनिक संस्थाओं की आय की प्राप्ति तथा व्यय से संबंधित सिद्धांतों का अध्ययन है। एडम स्मिथ के अनुसार राज्य व्यय और राज्य के राजस्व की प्रकृति और सिद्धांत की जांच सार्वजनिक वित्त कहलाती है। डाल्टन के अनुसार सार्वजनिक वित्त सार्वजनिक प्राधिकरणों की आय और व्यय से संबंधित है और एक दूसरे के समायोजन के साथ है। इस प्रकार अर्थशास्त्र की वह शाखा जिसमें केंद्र स्तर पर केंद्र सरकार, राज्य स्तर पर राज्य सरकार तथा स्थानीय स्तर पर स्थानीय सरकारों के आय, व्यय तथा ऋण आदि से संबंधित सिद्धांतों, नीतियों, समस्याओं और प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, राजस्व कहलाता है। अब हम लोग राजस्व या सार्वजनिक वित्त के क्षेत्र की ओर चलते हैं। राजस्व या पब्लिक फाइनेंस को मुख्य रूप से छह क्षेत्रों में बांटकर अध्ययन किया जाता है, जिसमें से फर्स्ट है सार्वजनिक व्यय, जिसे पब्लिक एक्सपेंडिचर भी कहते हैं। राजस्व के इस विभाग के अंतर्गत इस बात का अध्ययन किया जाता है कि सरकार द्वारा प्राप्त आय को जनता के कल्याण हेतु किस प्रकार व्यय किया जाए, व्यय के सिद्धांत क्या होने चाहिए, सार्वजनिक व्यय का समाज के उत्पादन, उपभोग, वितरण तथा आय और रोजगार पर क्या प्रभाव पड़ेगा।
नेक्स्ट है सार्वजनिक आय, जिसे पब्लिक रिवेन्यू भी कहते हैं। राजस्व के इस विभाग के अंतर्गत सरकार के आय के विभिन्न स्रोतों, आय के स्रोतों के सिद्धांत, आय के साधनों का क्रियान्वयन एवं उसका अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक ऋण। जब सरकार की आय व्यय की अपेक्षा कम होता है तब सरकार सार्वजनिक व्यय की पूर्ति के लिए ऋण लेता है। सार्वजनिक ऋण कहाँ से प्राप्त किए जाएं, ऋण लेने के उद्देश्य, ऋणों को किस प्रकार लौटाना है, ऋणों पर ब्याज की दरें क्या होनी चाहिए आदि बातों का अध्ययन राजस्व के सार्वजनिक ऋण विभाग के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है संघीय वित्त। भारत में संघात्मक वित्तीय प्रणाली को अपनाया गया है, अर्थात केंद्रीय सरकार द्वारा राज्य सरकारों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के बीच आय का बंटवारा किन सिद्धांतों के आधार पर किया जाए तथा केंद्र सरकार राज्यों को किस अनुपात में अनुदान आदि का वितरण करे, इन सभी बातों का अध्ययन राजस्व के संघीय वित्त व्यवस्था के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है वित्तीय प्रशासन। राजस्व के वित्तीय प्रशासन विभाग के अंतर्गत संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का अध्ययन किया जाता है। बजट किस प्रकार बनाया जाए, बजट को पारित करना, करों का निर्धारण एवं करों का संग्रहण करना, सार्वजनिक व्ययों का संचालन व नियंत्रण तथा सार्वजनिक व्यय को ऑडिट करना, ये सभी बातों का अध्ययन वित्तीय प्रशासन के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है राजकोषीय नीति एवं आर्थिक संतुलन। अर्थव्यवस्था में स्थिरता लाने के लिए देश के तीव्र आर्थिक विकास हेतु कर, आय, व्यय, ऋण एवं घाटे की अर्थव्यवस्था को किस प्रकार क्रियान्वित किया जाए जिससे कि देश में आर्थिक स्थिरता बनी रहे तथा देश का तीव्र गति से आर्थिक विकास हो, इन बातों का अध्ययन राजकोषीय नीति एवं आर्थिक संतुलन के अंतर्गत किया जाता है। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में राजस्व क्या है एवं राजस्व के क्षेत्रों को देखा और समझने का प्रयास किया। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।